एक सवाल मेरे पास आया है। उन्होंने पूछा है कि जगत में अच्छाई और बुराई, शुभ और अशुभ दिखाई देते हैं। अच्छाई को तो हम मान सकते हैं कि प्रभु है, किंतु बुराई को कैसे स्वीकार करें कि वह भी प्रभु है? हमारे मन में शुभ और अशुभ का बड़ा द्वंद्व है। अंग्रेज़ी में जो शब्द है ईश्वर के लिए गॉड, वो गुड से बना है। जो अच्छा है, शुभ है, हमारे हित में है, हमें प्रिय है, हमारे अनुकूल है, उसे हम गॉड का नाम देते हैं। और जो हमें प्रिय नहीं है, हमारे प्रतिकूल है, हमें शत्रु जैसा भासता है, अशुभ लगता है, उसको हम इविल, शैतान का दर्जा देते हैं, राक्षस कहते हैं, असुर कहते हैं। तो सुर और असुर का यह भेद, भगवान और शैतान का भेद मनुष्य के द्वारा निर्मित है। पूर्ण अस्तित्व को देखें, उसमें ऐसा भेद नहीं है। तो हमारी मानसिक धारणाएँ, हमारे सिद्धांत, उसमें तो भेद खड़ा हो जाता है। कोई चीज़ हमें अच्छी लगती है, कोई चीज़ हमें बुरी लगती है। एक को हम स्वीकार करना चाहते हैं, दूसरे को हम मिटा डालना चाहते हैं। हम कैसे स्वीकार करें कि वह भी अस्तित्व परमात्मा का रूप है? काश हम अपने सिद्धांत को थोड़ी देर के लिए ड्रॉप करके देखें, तब हमें स्पष्ट हो जाएगा, संपूर्ण अस्तित्व एक है और वह द्वंद्व से निर्मित है, विपरीत मौजूद है। चाहे आप छोटे से छोटे परमाणु में चले जाएँ तो वहाँ इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन मौजूद हैं एक दूसरे के विपरीत। यानी द्वंद्व के बिना अस्तित्व नहीं हो सकता। तो अस्तित्व को परमात्मा नाम दीजिए, उसमें से आप चुनिए मत। ये बड़ी भूल हुई है सभी धर्मों में, उन्होंने चुनाव किया, जो जो हमें उचित लग रहा है, अच्छा लग रहा है, हमारे फेवर में है, उसको हमने ईश्वर कहा, और जो नहीं है उसको हमने शैतान कहा। विशेषकर यहूदी धर्म और यहूदी धर्म से उत्पन्न हुए ईसाई धर्म और मुस्लिम धर्म में यह धारणा बहुत प्रगाढ़ है। हिंदू धर्म में ऐसा नहीं था, लेकिन चूँकि पिछले दो तीन सौ सालों में पश्चिम की शिक्षा पद्धति सब तरफ़ फैल गई सारी दुनिया में, अब हम कहने मात्र को ही भारतवासी हो गए हैं, कहने मात्र को ही हिंदू रह गए हैं, हमारी बुद्धि भी ईसाई धर्म से प्रभावित हो गई है।
इस बात को थोड़ा गौर से देखिएगा। उपनिषद के ऋषियों की धारणा ऐसी नहीं थी, वैदिक ऋषियों की धारणा ऐसी नहीं थी। उन्होंने त्रिमूर्ति बनाई थी। उस पार ब्रह्म के तीन चेहरे, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, उसमें सृजन करता, पालन करता और विध्वंसक तीनों शामिल थे। जन्म, जीवन और मृत्यु सब कुछ इकट्ठा। इस पूरे का नाम परमात्मा है। ईसाई धर्म में जन्म को जीवन को तो एक तरफ़ कर लेंगे, ये परमात्मा की गिफ्ट है, और मृत्यु को शैतान के हाथों में छोड़ देंगे कि ये कोई और है, बुरा तत्व जो इसको कर रहा है, ये भगवान के द्वारा नहीं की जा रही। स्वास्थ्य आया तो हम कहेंगे बड़ा शुभ हुआ, प्रभु की कृपा है। बीमारी आई तो कभी नहीं कहेंगे कि प्रभु की कृपा है, ये कोई दुष्ट शैतान कुछ कर रहा है। खूब अच्छे से समझ लीजिए, प्रभु यानी सब कुछ, ऑल इंक्लूसिव। ऐसी प्राचीन सनातन हिंदू धर्म की धारणा है जो हम पिछले 200 सालों में धीरे धीरे भूल गए। हम भी भगवान और शैतान उस द्वंद्वात्मक भाषा में सोचने लगे। आपका सवाल पर मैं एक दूसरा सवाल खड़ा करता हूँ जिसका कि कोई उत्तर नहीं मिल सकता। वो सवाल ये है, अगर हम मान लें कि चलो दो शक्तियाँ हैं, एक शुभ शक्ति है, एक अशुभ शक्ति है, ईश्वर है और शैतान है। अब ये बताओ कि शैतान को किसने बनाया? क्योंकि ईसाई धर्म वाले कहते हैं कि सब कुछ भगवान ने बनाया। फिर ये शैतान का अशुभ वाला, पाप वाला डिपार्टमेंट किसने खोला? क्या शैतान भगवान की मर्जी से है या उसकी अपनी स्वतंत्र सत्ता है? स्वतंत्र सत्ता तो मान नहीं सकते, फिर तो भगवान का कंपिटिटर हो गया वो। यानी जब भगवान भी नहीं था तब भी शैतान था, वो भगवान की सृष्टि नहीं है, वो पहले से था। तब तो बड़ी मुश्किल हो जाएगी, फिर तो भगवान को सृष्टा नहीं कह सकते। और अगर भगवान को सृष्टा कह रहे हो, उसने सब चीजों को जन्म दिया है, तो फिर शैतान को भी उसने जन्म दिया है। तो ये अशुभ करने वाली शक्ति को किसने बनाया? अगर ईश्वर नहीं बनाया है तो, तो फिर वो भगवान का ही एक्सटेंशन है।
ये डिपार्टमेंट भी ईश्वर ही चला रहा है। कुछ लोगों को उसने नियुक्त कर दिया है कि तुम बुराई करो। तो कुल मिला के तो इसकी जिम्मेवारी फिर भगवान पर ही आएगी। यहाँ पर यहूदी, ईसाई और मुस्लिम धर्म के विद्वान बड़ी मुश्किल में पड़ जाते हैं। अब क्या कहें? इसका कोई उत्तर उनके पास नहीं है। शैतान को इंडिपेंडेंट नहीं मान सकते कि उसकी अपनी स्वतंत्र सत्ता है, वो भगवान का विरोधी है। इसका मतलब तो फिर भगवान और शैतान में लड़ाई चल रही है, शुभ और अशुभ का युद्ध चल रहा है। और भगवान अभी तक नहीं जीत पाया तो फिर तो भगवान के वो गुण भी ठीक नहीं है। अब उसको सर्वशक्तिमान कैसे कहो? जब वो शैतान से नहीं जीत पाया अभी तक, फिर सर्वशक्तिमान नहीं है, फिर तो शैतान ज़्यादा ताकतवर है। फिर भगवान को ओमनी प्रेजेंट भी नहीं कह सकते कि सर्वव्यापक है, क्योंकि कुछ जगह तो शैतान न घेरी, उसमें तो भगवान नहीं होगा। फिर तो बड़ी दार्शनिक उलझने खड़ी हो जाएँगे। और अगर ये मानो कि शैतान भी भगवान के ही आदेश से है, उसी की रचना है, फिर ये तो ऐसे ही हो गया कि भगवान ने ही एक एजेंट नियुक्त किया और उसको ड्यूटी दी कि तुम बुराई करो, पाप फैलाओ। तो फिर ये भी भगवान के आदेश से हो रहा है। इससे अच्छा तो सनातन धर्म की धारणा है जो भगवान और शैतान में भेद खड़ा नहीं करती। ब्रह्मा, विष्णु, महेश को एक ही अस्तित्व के पार ब्रह्म के तीन चेहरे मानती हैं। सृजन करता भी वही है और विध्वंस करता भी वही है। चीज़ें आसान हो जाती हैं। वही बना रहा है, वही मिटा रहा है। इसमें सब कुछ आ गया। तो जन्म भी वही दे रहा है और मौत भी वही दे रहा है। यमराज को भी हमने देवता कहा है। वह भी परमात्मा का रूप है। ये बड़ी विहंगम दृष्टि है और यही व्यापक दृष्टि ही वास्तविक है, सत्य है। इसमें कोई कंट्राडिक्शन नहीं है। और ईसाई धर्म की धारणा कितनी ही क्लियर कट देखने में ऊपर ऊपर से लगती हो, उसमें गहराई से प्रवेश करो, उसका विश्लेषण करो तो फिर तो बड़ा कंफ्यूजन क्रिएट हो जाता है।
तो प्रभु स्मरण के इस आखिरी सत्र में विशेष रूप से याद रखिए, जो है उसका नाम प्रभु है। God is that which exist और एग्जिस्टेंस में विपरीत दिखाई देने वाली चीज़ें इकट्ठी हैं और इसके बिना अस्तित्व का कोई उपाय नहीं है। अगर दिन होगा तो रात भी होगी, गर्मी होगी तो सर्दी भी होगी, स्वास्थ्य होगा तो बीमारी होगी, जन्म है तो मृत्यु होगा, बसंत है तो पतझड़ भी होगा। वो सब चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं, इंटरकनेक्टेड हैं, एक के बिना दूसरी हो ही नहीं सकती। स्त्री पुरुष के व्यक्तित्व में इतना भेद है, सदा कलह चलती रहती है। देखने में लगता है कि बिल्कुल दुश्मन है एक दूसरे के, किसी बात पर सहमति उनकी नहीं हो सकती, मगर खूब अच्छे से याद रखना, एक दूसरे के बिना वे नहीं हो सकते। तो फिर उनको दुश्मन कहने का कोई अर्थ ही नहीं रह गया। जब वे एक दूसरे के बिना हो ही नहीं सकते, ये संभव ही नहीं है कि सिर्फ इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन हो या सिर्फ प्रोटॉन ही प्रोटॉन हो, ये हो ही नहीं सकता। उनकी गिनती बिल्कुल बराबर की रहेगी हर रूप में। तो फिर विपरीत समझना हमारी भूल है। और जो शब्दकोश में लिखा है कि ये विलोम शब्द हैं एक दूसरे के, वहाँ कुछ भूल चूक हो गई, वो विपरीत नहीं है, कंट्राडिक्टरी नहीं है, बल्कि कंप्लीमेंट्री हैं, एक दूसरे के परिपूरक हैं। एक और ढंग से इस बात को समझें, हम जिन्हें अच्छा और बुरा कहते हैं, दिव्य संपदा, दैवी संपदा, आसुरी संपदा, इसको ऐसा समझना, इस एवोल्यूशनरी प्रोसेस में, विकास के क्रम में कोई आगे है कोई पीछे है। समझिए यहाँ पर सब बड़ी उम्र वाले बैठे हैं, क्या आप किसी छोटे बच्चे को डांटते हैं कि बेवकूफ नालायक तू इतना छोटा क्यों है? ऐसा तो कभी नहीं कहते। आपको पता है कि आप भी कभी छोटे थे और आज जो छोटा है आगे जाके वो बड़ा हो जाएगा। तो हम आगे पीछे जरूर हो सकते हैं इस विकास के क्रम में, लेकिन विपरीत नहीं है।
डिक्शनरी में लिखा है कि बचपन और बुढ़ापा एक दूसरे के विपरीत शब्द हैं, लेकिन वास्तविक जीवन में विकास का एक क्रम है। बचपन से ही किशोरावस्था निकल आती, उसमें से युवावस्था निकल आती, उसमें से प्रौढ़ावस्था आ जाती, उसमें से वृद्धावस्था आ जाती है। अगर ये विपरीत होते तो एक दूसरे में कैसे कन्वर्ट हो जाते? हो ही नहीं सकते थे। हम जिनको बड़े अच्छे लोग जानते हैं, सज्जन पुरुष, साधुगण, अचानक वे कोई ऐसा काम कर देते हैं जो बिल्कुल ही एक दुर्जन का काम है। यह दुर्जन इस सज्जन के भीतर से कहाँ से निकल आया? हमारे शब्दकोश में लिखा है सज्जन दुर्जन विपरीत हैं, पर ऐसा है नहीं, वे एक दूसरे में बदल जाते हैं। और बहुत हम जिनको पापी और दुर्जन कहते हैं, अपराधी कहते हैं, कभी-कभी उनमें से इतनी अच्छी चीजें निकलती हैं जिसका कोई हिसाब नहीं कि सज्जन और महात्मा भी पीछे पड़ जाएँ। विपरीत नहीं है, एक क्रमिक विकास हो रहा है। तो चाहे हम दो कदम आगे दो कदम पीछे किसी के हो सकते हैं, लेकिन विपरीत नहीं है। हम भी उसी दिशा में जा रहे हैं, आगे बढ़ रहे हैं। एक बच्चा परिपक्व होने की दिशा में आगे बढ़ रहा है। इसी बात को हम आध्यात्मिक तल पर समझें। फिजिकल तल पर तो हम बिल्कुल स्वीकार कर लेते हैं कि ठीक है, बच्चा है, बाद में बड़ा हो जाएगा, अभी बुद्धिहीन है, बाद में बुद्धिमान हो जाएगा। आध्यात्मिक तल पर भी इस बात को समझें कि हमारी चेतना का विकास हो रहा है, किसी का धीमी गति से हो रहा है, किसी का तेज गति से हो रहा है। किसी के पैर मजबूत हैं, वो जरा तेज चल रहा था जल्दी जल्दी, और किसी के पैर कमजोर हैं, वो थोड़ा धीरे धीरे चल रहा है। लेकिन वो भी उसी दिशा में जा रहा है, और आज नहीं कल, कल नहीं परसों, इस जन्म में नहीं अगले जन्म में वो भी वहाँ पहुँच जाएगा। इस दृष्टि से देखें तो हम जिसको बुराई कह रहे हैं वह भी अच्छाई का पिछड़ा हुआ रूप है, विकसित हो रहा रूप है, आगे बढ़ रहा रूप है। आज से कुछ दशक पहले संसार में दो प्रकार के देश कहे जाते थे, विकसित देश और अविकसित देश। फिर धीरे धीरे वह शब्द खत्म हो गया। अब हम विकासशील देश कहते हैं, अविकसित नहीं कहते। ठीक है, कुछ विकसित हो गए हैं, कुछ विकसित हो रहे हैं। जो आज विकसित हैं, कुछ सौ साल पहले वो अविकसित थे, जंगली और आदिवासी बर्बर थे। आज जो पिछड़े हैं, आगे आने वाले समय में वो विकसित हो जाएँगे।
काश हम ये विकास वाली धारणा आध्यात्मिक तल पर भी सोचें, फिर हमारे मन में संपूर्ण प्रभु का स्वीकार होगा। हम जिनको बुरे लोग कह रहे थे, अशुभ शक्तियाँ कह रहे थे, पापी और अपराधी कह रहे थे, हम उनको इस भांति देखेंगे कि थोड़े कम विकसित हैं और धीरे धीरे विकसित हो रहे हैं और आने वाले समय में पूरे विकसित हो जाएँगे। तो हम निगेटिव एटीट्यूड जो अपना रहे थे वह समाप्त हो जाएगा। एक बच्चा खिलौनों से खेल रहा है तो हम उसके विरोधी नहीं हो जाते कि कैसा बेवकूफ़ है। ये चाबी भर के रेलगाड़ी चला रही है, कोई रेलगाड़ी है, इससे कहीं यात्रा होगी। ठीक है, आप बड़े हो गए, आपको पता है कि खिलौना है, मगर बच्चे के लिए वो बहुत महत्वपूर्ण है और आप बर्थडे पे खुद उसको लाके गिफ्ट देते हैं। आपके लिए बिल्कुल व्यर्थ है, लेकिन बच्चे के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। और आप बड़े हो गए, इसका ये मतलब नहीं कि आप बचपन के विरोधी हो जाएँगे। आप जानते हैं कभी आप भी बच्चे थे और आपको भी खिलौने बहुत प्रिय थे, तो आप बच्चे को सपोर्ट करते हैं, उसकी निंदा और आलोचना नहीं करते। जानते हैं कि कभी वो भी बड़ा हो जाएगा, समझदार हो जाएगा और फिर खिलौने कब छूट गए, कहाँ छूट गए, पता भी नहीं रहेगा। इसी बात को हम आध्यात्मिक तल पर भी समझें। कोई खिलौनों में उलझा है, कोई मूर्ति पूजा कर रहा है, पत्थर की मूर्ति को भोग लगा रहा है, उसे खेल खेलने दो, उसके खेल में बाधा ना पहुंचाओ। आप समझदार हो गए, इसका यह मतलब नहीं कि आप दूसरे का खेल बिगाड़ो। पुनः दोहरा दूँ इस बात को, आप बड़े हो गए, इसका यह मतलब नहीं कि आप दूसरों का खेल बिगाड़ो, कि उनकी खिलौने छीन लो। इसका तो मतलब अभी भी कहीं अपरिपक्वता है, मैच्योरिटी नहीं आई। नहीं तो एक सहानुभूति होनी चाहिए। हम खिलौना से खेलने में कुछ विपरीत और आलोचनात्मक बात ना कहें। हाँ, हम इंतजार करें, किसी प्रकार से सहयोग करें कि धीरे धीरे इनके भीतर बुद्धि विकसित हो। याद रखना, खिलौना नहीं छीनना है, प्रतिभा के विकास में सहयोग देना है। खिलौने अपने आप छूट जाएँगे, उसकी बात ही क्या करनी।
खिलौना छीनने से तो बच्चा रोएगा, तड़फेगा, नाराज़ हो जाएगा और वापस खिलौना छीनने की कोशिश करेगा। नहीं, वह उपाय उचित नहीं है। हम धीरे धीरे उसके भीतर की इंटेलिजेंस को विकसित करने में मदद करें, खिलौने की बात ही ना करें। जब समय आएगा वो खुद ही भूल जाएगा कहाँ गए खिलौने। ठीक इसी प्रकार हम जिनको बुरे लोग कहते हैं, पापी लोग कहते हैं, दुर्गुणी कहते हैं, दुर्जन कहते हैं, अपराधी मानते हैं जिनको हम, उनके प्रति एक सहानुभूति की भावना रखें। उनके भीतर अभी इंटेलिजेंस विकसित नहीं हुई तो उन्हें सहयोग की, सपोर्ट की, सहानुभूति की, प्रेम की ज़रूरत है, करुणा की ज़रूरत है, ना कि शत्रुता की। वे भी परमात्मा के रूप हैं, थोड़े अविकसित, थोड़े पिछड़े रह गए, थोड़े कमज़ोर रह गए। तो बाहरी दुनिया में तो हम कमज़ोर के प्रति सहानुभूति दिखाते हैं, भीतरी दुनिया में उसी बात को लागू क्यों नहीं करते? अभी जगह जगह मैं देखता हूँ टॉयलेट्स, बाथरूम्स के लिए पब्लिक प्लेस में पहले जहाँ विकलांग लिखा रहता था, अब वहाँ दिव्यांग लिखा रहता है। एक सम्मानजनक शब्द ज़्यादा बेहतर, निश्चित रूप से उनको हम प्रेफरेंस देंगे। वो किसी मुश्किल में है, परेशानी में है, शारीरिक कष्ट में है, तो जो लोग शारीरिक रूप से शक्तिशाली हैं, बलवान हैं, वो उनकी मदद करें। ये वाली बात हम सब राजी हो जाते हैं। इसी बात को बुद्धि के तल पर और चेतना के तल पर भी लागू करें और तब आप पाएँगे आपका प्रभु स्मरण कभी नहीं छूटेगा, क्योंकि प्रभु स्मरण हमारा यहीं छूटता है। जब हमसे विपरीत कोई व्यक्ति हमारी खिलाफत वाला हमारे सामने होता है, तब हम सारा ब्रह्म ज्ञान भूल जाते हैं। अब ऐसा समझना ये आपकी परीक्षा की घड़ी है। आपके घर में, परिवार में, पड़ोस में, कर्मस्थल में आपके विरोधी होंगे, आपके आलोचक होंगे, आपके निंदक करने वाले होंगे। अब उनको शत्रु की भांति नहीं, इस रूप में जानना कि मेरी परीक्षा ले रहे हैं, क्या मैं इनमें भी प्रभु का दर्शन कर पाता हूँ?
यदि कर पाऊँगा तो मेरी साधना सफल हो गई। अगर नहीं कर पाया तो मुझे साधना करनी, दूसरे का कोई दोष नहीं है, क्योंकि उसका जीवन उसका जीवन है, उसकी स्वतंत्रता है। तो मुझमें कमी रह गई, मैं थोड़ा और चैतन्य बनूं और होशपूर्ण बनूं। ऐसा ख्याल आते ही हमारे भीतर एक डीप रिलैक्सेशन आ जाता है, एक सर्व स्वीकार का भाव, भगवान बुद्ध जिसे कहते हैं तथाता, वह विकसित हो जाता है और हम प्रभु को सब रूपों में देख पाते हैं। ओशो ने अपने प्रवचनों में जिक्र किया है ईसा मसीह का, जिन्होंने सूली पर कहा कि हे प्रभु इन्हें क्षमा कर देना, ये जानते नहीं कि क्या कर रहे हैं। एक संन्यासी का जिक्र किया है अंग्रेजों के जमाने में, उसने मौन धारण किया हुआ था कई सालों से और उसने व्रत लिया था कि ज्यादा से ज्यादा मरते समय ही कुछ बोलूंगा। वो अंग्रेजों की छावनी से गुजर रहा था, सिपाहियों ने देखा कौन है यह दिगंबर व्यक्ति, उससे पूछा, पकड़ लिया, वो कुछ बोला नहीं तो लगा कि कोई जासूस है दुश्मनों का, उसको गिरफ्तार कर लिया गया। दूसरे दिन फिर उससे पूछताछ की गई, वो कुछ ना बोला, तो पक्का हो गया कि जरूर कोई राज छुपा रहा है, कोई सीक्रेट है इसके पास, कोई डिटेक्टिव है। उसको गोली मार के हत्या की गई। जब उसके सीने में गोली चुभ गई तब उसने अपने व्रत के मुताबिक आखिरी में कुछ कहना था, बस उसने इतना कहा तत्वमसि, और मर गया। वो अंग्रेज तो समझ ना पाए क्या मतलब। फिर उन्होंने पूछा आसपास के लोगों से कि तत्वमसि यानी क्या। तब उन्होंने बताया कि यह उपनिषद का महावाक्य है, इसका अर्थ है तू भी वही परमात्मा है। ये दो महावाक्य हैं, अहम ब्रह्मास्मि और तत्वमसि। मैं भी प्रभु हूं, तू भी प्रभु है। तो मित्र में प्रभु को पहचानना सुगम है, लेकिन आखिरी परीक्षा तो शत्रु में होगी। किसी सदगुरु में हमने ब्रह्म को देखा, वो कहा कि गुरुर् ब्रह्मा गुरुर् विष्णु गुरुर्देव महेश्वरा, ये तो बहुत आसान था। वो व्यक्ति ही ऐसे थे कि उन्हें देख के सहज भाव उठ गया। यहां से साधना की शुरुआत हो सकती है, लेकिन याद रखना साधना का समापन यहां नहीं होगा, क्योंकि इसमें तो गुरु की खूबी थी, आपकी कोई खूबी ना थी।
उनकी इतनी विशेषता देखकर आपके भीतर सहज नमन भाव, श्रद्धा भाव उमग आया। इसमें आपकी क्या खूबी? आपकी खूबी तो उस दिन होगी जिस दिन आप सर्वव्यापी प्रभु को उसके सब रूपों में जान सकें। तो प्रभु स्मरण तब 24 घंटे हो सकेगा, नहीं तो नहीं हो सकेगा। और जो चीज 24 घंटे ना हो सके वह हमारे जीवन को रूपांतरित नहीं करती। यदा कदा थोड़ी देर के लिए आप किसी भाव में पहुँच गए, चलो अच्छा है शुरुआत के लिए, लेकिन इससे जिंदगी रूपांतरित नहीं होगी। आप वैसे ही के वैसे रहोगे। 24 घंटे में 10-5 सेकंड के लिए आप अहोभाव प्रेम भाव में आ गए, वो एक लहर है, उठी और गिरी, खत्म हो गई। कोई बड़ा इंपैक्ट उसका होने वाला नहीं। आपके भीतर क्रोध, घृणा, नफरत, ये सब वैसे के वैसे रहेंगे जब तक सतत 24 घंटे हम शांति की वह अवस्था ना प्राप्त कर लें प्रभु स्मरण के माध्यम से, तब तक जीवन रूपांतरित नहीं होगा।